वार्ट के इतिहास में हम पढ़ रहा है अधराशो सत्ताम की क्रांटी पढ़ और अधराशो सत्ताम की क्रांटी के शाथ साथ उससे पहले या उसके बात विबिन प्रकार के धार्मिक अंदुलन, किसान अंदुलन या जन्जाती अंदुलन उसके समाना अंतर होके रहे उसके साथ सब कही ने कही 1857 की क्रांती में इन जन्जाती अंदुलनों का विशेश योगदान था धार्मिक आंदलनों का विशेश योग्दान का और 1857-23 अपने लक्ष को प्राप्त करने में सफल नहीं हो पाई लेकिन एक तरीके से जंजागुरती लोगों के बीच में उत्पन्न कर दी और इसकारण फिरा लगाता लगाता आंदूलन होते ही रहे तो हमें इन आंदूलनों को पढ़ना शुरुबात करेंगे हम किसान आंदूलन से किसान आंदूलन के बाद में जंजाती आंदूलन पढ़ेंगे और जंजाती आंदूलन के बाद में हम तामाजिक भार्मिक आंदूलन की पढ़ेंगे कोशिस करनें कि एक से होक्लास मुह जो हो आपमारा सेटर का कपो हो लगा किसान ंडर कुई बताने दरहां एकाथ किसान अंडर नहीं का मैतवून है, यह मैतवून इसलिए है यह क्री के लीए जा हमें के सॺड़он जोड़त सपनाबो जोपितwn भूब करना है आप लोग चाहों तो अपने तुशल्टा के लिए एक चार्ट बना ले इनके लिए अभी बात में पूमवर्क रहे जाए एक चार्ट बना ले अंदुलें का नम कब हुआ का हुआ कौन कुन इसमें शामित थे रिनका उद्देश का था सरकार ने इसके पर क्या प्रफित लिय एक चार्ट भी बना सकते हैं एक नजर में पूरा पढ़ने में आदा रहे और मेंस के लिए हमें थेओरी के रुप में उसे पढ़ने पढ़ने हैं तो हां बढ़ना प्रिया कुन सब्सक्राइब एका थे भागा अंदुल बहुत बढ़ी है ते भागा मुपला मुपला सबसे पादा लिए को सबसे पहले पढ़ते हैं जो सबसे पेरी सबसे पहले सबसे पहले और यह है नील विद्रुफ और यह हुआ है लगभख 1869 कहीं कहीं बुक में आपको 1869 से 1862 मिलेगा कि धीरे धीरे इसको यह किसी में किसी रूप में आगे तक चलता रहा है नील विद्रुफ और यह क्या होता है यह नी कपाश को नील के बात कर रहा है कप्ड़े को रंगने जो पैस कर रगो का जाधा इस्तवाल करते हैं अब जो कलल बनते हैं यह अच्एकल से बनते हैं और पहले लिद्र प्रकुरुटिन जा सिर्म वह फीर्मों मौना नहीं कि पालास पालाश उसके पूली के बाद ऑली के 2-3 डी पेले से वो उनसे पूल नहीं नहीं रिखते से क्यों ने रिखते से स्ट्व्त तोड़ के लेकर आयाते थे उसी का रंग बनाते थे तो पहले क्या बृटेन में जो है वह वस्त्र उद्यों के लिए प्रैसित दॉद्यों की प्रैसित वहां कपड़ा बनता था का मुझे कि लेकिन उसको विदिन रंग देने के लिए नील नहीं से क्या थे अलग रंग उसे देते हैं तो उसे रंग देने के लिए दरत बने की नील की दरत करते हैं और यह क्या करते थे भारती खिसानों को लिटर नाम रहे धनेशवरी विस्ट यह क्या करते थे विए जो ब्रिटिश जो थे वो उनको एड़ वांस में पैसे दे ले थे दो एड़ चैबि करने के पाहले हैं और इस कीमत पर हमें ही बेच ना है सब्सक्राइब लोड़ा है और आफ पैसे मिलें और फिर वह बैचने के जैसे विशार करते हुए था उन्हों ने जो करज लिया था वही पूरा हुआ था किसानों के पास कुछ बसता ही भूरी नहीं तो फिर वो देरे-देरे उसका रूत करने करना लगह outros बहुत बहुत ही फिर ल котором लो हुगा है नीप अन्दल yeah उस सवह कि जैसे नील ही एक भुक है दिनमन्दू कि गो अक नाट जाज़ा उनिल आंडूलंद का उल्लेख किस नाठत में में उनलता है तो नाठत के पूछे तो दीन बन्दू में रिका मानि और अधि भूख का नाम पूछे रख़वार का नाम इस अख्वार में ये विज्रो प्रकाशिक हुआ था खबरे छक्ती थी तो दा हिंदू पैट्रिया लिखेंगे अब इसे इसका बंगालमी श्रीत्र खावता है बंगालमी बंगालमी बादान मालिकों की विरू बादान मालिकों के विरूद लिखेंगे बंगाल का नील अल्दोलग शोशन के विरूद किसानों की सीधी लडाई की बंगाल के किसान अपने खेतों में चावल होगा ना चाहते थे लेकिन उन्हें नील की खेती करने के लिए मजबूर किया जाता था नील उतपादक यूरोपिय थे जो भारती किसानों को छोटी मोटी रकम देकर एक समझोता पत्र पर हस्ताक्षर लेते थे है इस समझाते के तहर्ट जो कीमत लिखे जाते थी रूट कि बाजार मुल्ले से बहुत कम भूती थे बाजार मुल्ले से बहुत कम भूती थे सितंबर 1860 में यह औहिंसक अंदोलन बंगाल की नदिया चिले में दिगंबर विश्वास व व व विश्वास के लिए तरफ में प्रारण भूर और थीरे थीरे पूरे बंगाल प्रांट में फैल गया तो अख्वारों में लेखो द्वारा जिसमें प्रमुक्त है करिशन्द मुतर जी का प्राम्थ अरिश्चल मुकर्जी का हिंदु पैट्रियर्ड ने विद्रों का समाख्रा किया तो वही दीन बंदु मित्र ने अपने नाटक निल दर्पन में किसानों के किसानों के शूर्षन का बारिकी से उल्ले किया अब पैरेग्राफ बदल दूए तो सरकार ने नवंबर 1860 1860 एटीन शिक्ष्टी नी लायुक्ती सुझाओ के अधार पर पदी सुचना जारी की कि तो पदी सुचना जारी की की कि किसी भी रईयत को किसी भी रईयत को नील की खेटी के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा नहीं किया जाएगा कि यह होगे इतना है पांग मा था बंगाल के नदिया जिले में कि दो लोगों के नाम दिगंबर विश्वास और एक नाम पर आतम में विश्मु विश्वास कि इस पर देने अम ने खाना कि एक आपके खेटी एक बाद को जिक्षी करनी पड़ेगी वह दुछरा कि इस ने किया है कि समर्थन किस ने किया है कि समर्थन एक को दो दो लोगों का उले करिए एक ने दर्पन और दूसरा है हिंदू कि एक यह तो यह नील जर्पन किसका है दिन बंदू दिन बंदू दिन बंदू दिन बंदू और कोई से मुखर्ची है अरिश चन उपर अरिश चन मुखर्ची अब इसका निदान के निकला है कि नील आयूग का गठन और इसके अनुशन साथ आधा पर अधिन पारिक कर देख अधी सुचना जारी कर देख अधी सुचना जारी कर देख कि कि अब किसी भी रईयत को रहे जाने किसां किसां को जबरदस्ति नील की खेती करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है और जो चाहिए और कि अधिति रहा होगिक्त अब शुड़ांत में थोड़ा सा हमसे चुड़ें कि आंदूरण के नश्य करन के लिए कोई भी कारन के शुचना आंधूरण हुए इनके कारन को चेश्य किसां अंदूरण पर अभी भी होचे दिल्ली में नेको कितना धरना खूँ आपी कारण क्या है कोई बता सकता है। गार बता ले तो भी काम चल गए हमको कुंद है। पुराजसु कि दर अधीपुल किसानों को उपच के अनुसार उचित मुल्य न मिलने बिल्कुल रहे हैं सरकारों कि ऐसी नीती जो उपच और इस सारी चीज़ों में समर्खर महते हैं अधिक समर्खन मुले हो गेरे तो उस समय थाइन हो किसान वो साउपारों यह लिखने हैं ने साउपारों जमिदारों तौरा आथे दी शोषन, मतलब कोई कीमत अनी थी पस्वोति जैसे चाहे वैसे वो कम से कम कीमत में वो खरीद लेते हैं पिर एक है इसमें किसानों को बिट की बेड़कर इसे जमीदारी अधिनियम लगों और इसके तहत क्या उतर है कई किसानों को उनकी जमीन से बेड़कर कर दिया जाता है इसलिए भी यह उतर है भारते उद्योगों का दम यह नया पॉइंट है आप लोग नहीं सोचते कि यह मैं आएगा भारते उद्योगों का रहाटे परंपरागत उद्योग किसान जो है शेको खेती के साथ चोटे-पोटे दस्तकारी के रूप में जो ख़लाते जो घरो में ही चलते जैसे कपड़ा ब जमीनों से भी बेद अखर करती है उद्योग भी उनके सब्सक्राइब किसान जाइबा तो इसलिए उनको उद्योगी करने के लिए मैश्बूर इब दूसरा पढ़ेंगे पावके पावना विद्रूप पावना विद्रूप इन कंभाना विद्रूप यह वगुंक migrant 7 sayни पॉर्वी बंगाल बोच सकते हैं जो जो भी वांगलादेश है उस एरिया के बाद है पुर्वी बंगाल पाव नमें लगान वो भूमी की पैमाईश को लेता है कारण के था इसका लगान वह भूमी की पैमाईश अब देखो पहले तो लगान देते थे एक तो लगान की दर बढ़ा थी पहले की पुछला अभी डिटेल की लिखू के इस पूरा लगान की दर बढ़ा दी और दूसरा भूमी की पैमाईश मतलब नापने का तरीका भी बदल दीआ नापने का तरीका भी बदल दीआ किसान को लगता है मेरे पास पांच एकर जमीने पांच भी अब नपवार तो दस भी निकाली कितनी ओगी बढ़ांखे पहले प्रिद्व क्रिद्र लगान अब दस क्रिद्र लगान दे रहा है तो जमीन फीडवल होगी गेंदी में और लगान की दर भी डबल करती जो पहले तो इसले ये विद्रोव हुआ था दो पारण नगान की दर भी बढ़ा थी और भूमी की पैमाईश का तरीका भी बदल दिया गया है और इसका समर्थन क्या था इश्वर चंद्राय और केशो चंद्राय सुरेंडर नाथ बन यह दो तीर विशेशक देखे इन्हों ने इस आंज्योंन का बहुत अधिक पचात पसार किया और सर्टार को भी चुपाते हैं यह किसी एक फसल के लिए यह लगान के दर और भूमिंग की पहिमाईश को दितर लिखेंगे इसे विटेम पावनब पूरी बंगाल में इस्तित पूरी बंगाल में इस्तित पटसन की खेती के लिए पटसन की खेती के लिए प्रसे पावन इस आंदोलन का मुख्य कारण लगान में बृद्धी वो भूमी की पैमाईश को लेकर था इस शेत्र में अट्रा सो सप्ता से असी के दशक में असी के दशक में लगान में साथ गुना वृद्धी लगान में साथ गुना वृद्धी वो भूमी की भूमी की पैमाईश के लिए छोडी मापू का प्रयूब किया गया भूमी की पैमाईश के लिए छोडी मापू का प्रयूब दिया गया है कारण हो गया किया अब विद्रूर कैसे किया ये भी देखें अधारा सो तिहत्तर में पावना जीले के यूसुफ जाईगी परदनी में 1873 में पावना जीले के यूसुफ जाईगी परदनी में कि एक किसान संद की स्थापना की विए कि किसान संद की स्थापना की विए और इसके साथ साथ भ्याका फरिद्पूर त्रिपूरा आदी शेत्रों में फैल रहा है कि सबसे में तुछ को ने बात छूट दी है समझ नहीं कि यह अंदोलन किसके विरुद्ध हो रहा था आम तक है जोना आस्ता नहीं अब ब्रिटिस सर्गार के विरुद्ध नहीं जमिदारों के लिए जमिदारों जागिर्दार साहुकारों के विरुद्ध नहीं और इसका एक बड़ा फेमस नहीं कि हम ब्रिटिस महरानी की रहयत के अलावा और किसी की रहयत नहीं नहीं है वो बोलते हैं कि हम एक के गुलाम हैं ब्रिटिस महरानी के देश के जमिदारों ये साहुकारों के गुलाम नहीं है हम लगान देंगे लिन किसको देंगे महरानी को देंगे नाकि इन बिचौलियों को देंगे कि बिचौलियों के कारण हमें लगान ज्यादा देरा परदा यह मुख्य के लिखेंगी, पावना के विद्रोही, किसानों की, मुख्य मांगे, पैमाईश की मात में परिवर्था, पैमाईश की मात में परिवर्था था, वह बड़े हुए लगान में कमी थी, सबसे बड़ी मांग, सबसे बड़ी मांग, हम केवल या सिर्फ टब में लिखा हुए पर महाराणी की रायत होना चाहते हैं, हम केवल महाराणी की रायत होना चाहते हैं, हम केवल महाराणी की रायत होना चाहते हैं, अब ब्रिटिक सरकार को क्या लगा, या हमारा तो इसमें कई विरोध ही नहीं, कि किसका विरोध कर रहे हैं, सावकारों का जविदारों का प्रिटिक सरकार ने बोले ठीक हैं, काम करते हैं और जल्दी से कुछ संशोधन करने की बात करने हैं, तो इस आंदोलन का समर्थ हैं, बंगार के बुद्धी जीवियों में बंकिम चल्द चटुपात्याएं, बंकिम चल्द चटुपात्याएं, आर्सी दर्थ, आर्सी दर्थ, बहुत बड़े आर्सी दर्थ, सुरेननाथ बनर जी, आनंद मुहनबूस, द्वारकानाथ गांबुली नी, इंडियन एसूशियेशन की, इंडियन एसूशियेशन, एक संगड़न था, पढ़ें है अपने से भी, इंडियन एसूशियेशन की, माध्यन से किया, माध्यन से किया, लाश पॉइंट लिए, इस अंदोलन की, मेहत्वपूर्ण नेता, इशान, चन, राइ, नेता, जो अंदोलन की, पहले लिखें पने, वो समर्थ तक थे, इन्होंने इनकी मागे ब्रिटिश सर्कार तक पहुचाई थे, लेकिन अंदोलन की करता है, इशान, चन, राइ, इशान, चन, राइ, वर शंगुना, शंगुना, यह इसके प्रमुक्नेता, बात में यही हो, सरकार ने भूमी की पैमाईश करने के तरीके बदलने की बात कीती, यह अंदोलन भी धीरे-धीरे चलते रहा, और अब आयसे ही, खटम होते, अहीं सक आंदोलन था, कोई हिंसा नहीं कुरी, कुछ ने, सरकार ने एक आदेश द्वारा, जमिल आरुको निर्देशित किया, कि आप हद में रहचारी लगान देते हैं, क्लियर हो गया ही, तो पागना अंदोले, और पहला नील विद्रो, दोरों से समय देत कुश्चन बनते हैं, इसके बाद हूं पढ़ेंगे, दक्कन विद्रो का, दक्कन समय है, 1875, 1875, दक्कर, कुछ सा शेत्रा आता है, दक्का नि, महाराश्य का, बहुत वर्याप नहीं जब जब जा, दक्षिन का, दक्षिन में कुछ को जब आता है, कि महाराश गुजरार कर नाट है यह वाला जो शेक्र है यह दकन के लात जो महाराश गुजराध कर नाट उदार मध्यप्रेस का शेक्र वी नीचे वाला उसी में आता है तो दक्कन की बात करें जैसे अपने पहले भी पढ़ा दक्कन में अपाल भी पढ़ा था यह सब कुछ पढ़ा वहां पर पाने की कमी है उबर खावर जमीन है उप जाओ भूमी वहाँ पर हैं तुरुश है यहां के लोग बड़े संगर्श करते रहें तखली वाद एरिया है और ऐसे अंजने लगार चिलाट के भड़ा में करते जा तो फिर तैंड विश्क्त में मारवारी के विर्व का ऐसा ऋफाच्व L d माउने गोजराती दिप्रभवस स हेविवर्व के बिच्री को वह मारवाडी साहुकारों के विरुत धियान में था गुजरा की वह मारवाडी साहुकारों के विरुत कारण क्या था इसका 1867 में गुराजस में पचास प्रतिशत तक लगान में व्रद्धी कर दिए लगान में व्रद्धी कर दिए साथ ही लगातार कई वर्षों से खराव फसल के कारण क्या होगे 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 खराव फसल के कारण पंकर्चे लगान किदर बढ़ते जा रहे हैं और कई सालों से फसलों का उत्पादन हो नहीं रहा है अब किसान के गरेगा अब करज लेगा ना सावकार उसे बिरुट इसके विरुट था गुजराते मारवाणी सावकार होगे विरुट अब इसे रिंड ले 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 थे और वो रिंड की दर्ब कैसे बहुत और वसूल करने के तरीके बड़े तदर्राफ होते थे एकदम तो यह एकदम उनके चुंगल में फस्ट है पुस्ट होई नहीं रहा उनको ऐसाल पसंद लेंगे अगले साल पसंद होगी हम चुखा देके लेकि ब्याज कि दर बढ़ते जादे किसान पही का नहीं रहा तो उ लग मर तो उसी स्थिति में यह हुआ है कर्ज के बदले महाजन कर्ज के बदले महाजन किसानों के घर जेवर वह जमीन को एक शब्दा आया है रेहन रेहन मतलब गिर्वी गिर्वी रख लेते थे गिर्वी रख लेते थे इस विद्रों की शुर्वार करडग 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 गाव से भी और धिरे धिरे यह विद्रों का पुने सोलापूर 17 दिरी यहार विद्रव पूरें सोलापूर 17 हाधी शेत्रों में फैल गया अब यहां समझने लाए कुछ चैनल पागे यहां तर तो पता चलिए 1875 में सथे ही में कि इसके विरुद के विरुक दिख्यान जो साउठी है उनके विरुद कुछ लगाना पचास प्रिश्क की व्रग्री कर देकी और लगातार खराफ वस्तों के खारण किसान दुए इनी साउठी लेते से बहुत और दर्ड के बदले में या तो आपने किसे पास घर है तो घर घर भी रख लेते हैं तो अब धीरे दिर भी जमीनों को दोगां ही करने गड़ाओं तो फिर शुरुवात कोई करड़ा आप में 1775 और क्या किया रहने इन साहुकारों का सामाजिक बंश्का सामाजिक बाइश्का कैसे किया सामाजिक बाइश्का कोई अब इनको जर्रत है कोई लगपती आदमी करोणबती आदमी है तो पैसे तो नहीं भाता आदमी कोई थी हो खाना कांदा है उपर अट है उपा गरीब आचिवेस्ः को पानी जारत है इन लोग को काम का पर सकतिर्थ नहीं है काम-वाले बाई नहीं आ है मिनको सुबह सुबह ञास गिलास भी नहीता पानी इतने उनके उपर डिपेंड तो यहां पर यही इस्तिती तो जो सामाजी वर्गे उन्होंने इसका बहिशकार कर दिया किसान गोड़र के हमें इनकी खेतों के फसल नहीं काटेंगे मजदूर्द गोड़र हैं तो धीरे धीरे फिर यह अंदूलत बढ़ते हुए फिर पूने सोलापूर इधर उधर पहलते चलाए और अब यह के साउगार लुका जाएगी अंग्रिज सरकार के बाद जाएगे हैं स सरकान के बाद जाएंगे सरकान जुनों पक्षयों के बाद सुनेंगे फिर शरकान दो रहे हैं सरकान जो है सरकान के भिरोध के थे हिरोध विछ जो सावॉकारों की जम toothbrush ह। अच्छा इतना पैसा नहीं है हमें पता भी नहीं है चलो लाओ इडी सीडी इसके चाप में पढ़वाते हैं और फिर वह एक अधिनियम पारिट किया और बोला कि लगान के दर इतनी कर दी जाए यह उतुरी बात लिखेंगे 12 मैं 12 मैं 1875 को भी मर्थी तालूका के सूपा कजबे में यह आंदोलन हिंसक हो गया महाजनों के घरों में घुसकर कर्ज से संबंधित दस्तावेजों को लूटा गया दस्तावेजों को महाजनों के कर्ज से संबंधित दस्तावेजों को लूटा गया सरकार ने जल्द ही इस आंदोलन को दबा दिया पर एक अधिनयम पारित किया गया था कुल सा दक्कन क्रिशक राहत अधिनयम 1879 अठार सोन्यस दक्कन क्रिशक राहत अधिनयम 1879 पारित किया और किसानों को महाजनों से संड्रक्षन प्रदान किया गया अब लिखेंगे टेभा का अंदोल है ते भागा अंदोलन अगला ते भागा अंदोलन यह ते भागा अंदोलन का नाम है किसे इस्तान का नाम नहीं है ते भागा मतलब तिहाई अभी पढ़ेंगे अपनुच्छ और यह है नाइंटीन फॉर्टी सिक्स फॉर्टी सेवन यह सोतंतरता के समय का अंदोलन है ते भागा अंदोलन और यह हुआ था बंगाल में किसके विरुट के जमिनदारों के विरुट के जमिनदारों के विरुट जमिनदारों के विर्व तेको इसको समझे हैं पहले अब यह हैं जमिनार और यह हैं किसान या रायत जितना भी उत्पादन होता था वो सबसे पहले कहां जमा होता था किसान के यहां पर मान के चलो कि बारा खट्टी का उत्पादन हुआ है तो उत्पादन होने के बाद में कहां पूरा यह पूरा का पूरा पूरा जमा हो रहा है जमिदार के पास में फिर जमिदार ने बता है कि इतना उत्पादन हुआ है और इसका 50% किसको दे देते हैं वो यह अब जमिदार के पास बड़ी हवेली नौपर चाका रही हूँ किसान तो एसा जाता था हाथ जोल की किसाब कितना को क्या हुआ उसको पता भी नहीं रहता था तो वास्त उत्वादा नहीं कि तो वो सब जमिदार के आप वह बड़े जमिदार बनेंगे कैसे चम्डी जाय पर दम्डी न जाय उस्टाइल में जमिदार बनते हैं तो इसानों को विश्वांसे नहीं था तुब उनको लगता है यार बहुत अच्छी बसल है इतना अधिक उत्पादन होगा जमिदार के पास्व जाते हैं रोग उत्तर बस इतना ही इतना ही पुआ और 50% कि अब ऑंदोलं में यह चाते थे जचना भी उत्पादन हो वह कहा रहे पेर मुद्ध किसान के आपर दमने चेक प्रक्ति और तीसरा इस्सा जो है वह एक किसान को दे दिया नहीं तो देवा गल्न में ते भागत आप किसान को मिले वो उसकी मेनद वो उसकी मेनद और इसके बाद जो लाग हुआ है उसको 50-50 परसेंट जाते कि वो फिर जमिदार को तो यह चाहते हैं इसे किसे क्या बोला ते बात समय है कि पहले जो जो उस पादर हुआ वो किसान की आ है और उसका एक याय भाद पहले निकाले वो और उसके बाद जो बचा है वो आधा आधा वो कर दो यह उनकी मांद लिखेंगे बंगाल के टेभागा शेत्र में इसे टेभागा शेत्र बूला जाता है और यह जमिनदारों के विरुद्ध था, जमिनदारों के विरुद्ध किसानों की समश्य यह थी जो भी उत्पादन होता था, वो जमिनदारों के गुडाउन में रखा जाता था और बाद में जमिनदारों के गुडाउन में रखा जाता था और बाद में जमिनदारों द्वारा एक बटे दो भाग किसानों को दिया जाता था किसानों को दिया जाता है किसानों की मांग भी की किसानों की मांग भी की जो कोई उत्पादन है किसानों की यहां रखा जाए किसानों की यहां रखा जाए उसका एक तिहाई भाग एक तिहाई भाग किसानों के लिए छोड़कर शेश का बराबर बराबर विभाजन किया जाए बराबर बराबर विभाजन किया जाए यह रिखना तिभागा अंदर सरकार के उसनी कोई प्रतिक्रिया नहीं रहती उसके कि अब हम पढ़ेंगे फढ के अनदर किसी को पताएंगे इन मैंने सब पढ लिया और देकिन किसी को बताना को बताना मत बोर ढों विलकुल नहीं बताएंगे हैं तो फढ के अनदर आससे तो ट्री लाई में लिखतार है घटना है 1879 एरिया है महराश्ट और अंदुरन करता थी वासुदेव बलवन्थ फड़ते है वासुदेव बलवन्थ फड़ते है कारण दिखेंगे दक्षिन में दक्षिन में पढ़ रहें लगाता अकाल वर्ग अकाल वर्ग बद्धिक वर्ग में बढ़ रही हिंदुर्ट की बाउड़ के कुश्चन बन सकता है इसाल व्योस्ति करेकर से लिखेंगे जहां भी समय में नहीं आते हैं इसके पूछ लाएं और दक्षिन में पढ़ रहें निरंतर अप वाधिक वार्ग में बढ़ रहें हिंदुर्ट की आँए अब यह इनका पुर्वेदर निवेतर प्रास्मा पत्र नहीं था यह सीधार लूड मार करते हैं धर्खेते डाल जैसे जमिदार सावबारों के यह पर यह धर्खेते डाल जैते इमोंने एक सेना बना लेख और यह लूड ने का इनका इनका लिखेंगे अ फड़के ने एक गुप्त संगठन बनाकर शिवाजी की तरह काम करना चाहिए गुप्त संगठन बनाकर दकायतियों के द्वारा द्वारा धन एक अत्र करने संचार व्योस्था को तैसनेस करने सौशस्त विद्रोह करने सौशस्त विद्रोह करने तथा हिंदू राज्जी के इस्थापना के बात करते हैं इनको ऐसा लगता था यार सालों तक मुस्लिमों ने राच के और अंग्रेज राच कर रहे हैं और यहां के जो हिंदू है हिंदूस्तान है इनका पुछ नहीं है तो इसलिए उन्होंने यह राश्ता हैं कर अपनाया फड़के के गिरपतार होने एवं आजीवन कारावास पाने के बाद क्या होगा नेता कोई बंद कर दिया जाए और कोई बचा नहीं हो आपका तो देरे देरे या अध्यून क्या हो जाएगा निस्क्य रहा है लिखेंगे अब पूरी बात पत्म नहीं गिलेगें फड़के के गिरपतार होने तुदा आजीवन कारावास होने के बाद दौलत रामोशी के नेतर तुमें दौलत रामोशी के नेतर तुमें यह दल 1883 तक सक्री रहा और उसके बाद दौलत रामोशी के नेतर तुमें सक्री रहा तक सक्री रहा और फिर दीरे दीरे पतन हो गया दिरे दीरे यह दन समाप्त होगा कि यह रहें उनसा फड़की अंगल है कहां पर महाराश्ण में 1879 में शुर्वन किसके नेतर को ने बल्वन वासुदेव फड़की है वासुदेव बल्वन फड़की के नेतर क्या चाहते क्या उद्देशित्राइन का हिंदू राज्ची की स्थाप्त कारण गया था लगातार बर्थे अकार लगातार बर्थे अकार लगातार बर्थे अकार और हिंदू तोती भावना का उद्देव इन्होंने गिरो बना लिए था संगटूंग बना लिए था पचाहत साथ सब्सक्राइब और यह लोग अंतियारों से ले संचार के लाजने का प्रयास के संचार को तूर पूर करते थे दूर जैसे वर्षुलली बल्मनक फ्रथे को गिराफ द्रार कैना यान्वी कम दोर हो गया फिर भी रामुषी के ने तरफ दूलत रामुषी के ने तरफ में जैसे जैसे 1813 सीथ यह चलते राज फिर अपने आप्याफिशा अब पढ़ेंगा अंगे को अगीड रोगे तो बदा सकता है कि कांपर हुआ ना पंजाब में बहुत अच्छा पंजाब में 1872 और किसके विरुद दिखाई अंग्रेजों के विरुद दिखाई ये डेरेक अंग्रेजी सरकार के विरुद अंग्रेजी की ख्रिशी निठी के विरुद दिखाई अंग्रेजी की ख्रिशी निठी के विरुद दिखाई किससे नेतर पूप या जवाहर मर्द वह उनके शिश रांसी में पूपा उनके शिष्ष रामसी कुकप रामसी कुकप लिफिंग इस पर अधारा सो अधावन के बाद से ही प्रिशक अंदुलन प्रारण बहु हो गया था यह अंदुलन उस समय के बागानों के विदेशी मालिक बेशी जमिनदार महाजनों के विरुद्धा महाजनों के विरुद्धा किसानों के मुख्यमा लगान में कमी वह बेदखली को रोकने की जमिनदार्ट प्रुद्धा जमिना दार्ट कि विरुद्धान के विदेशी मालिक दूसरा देशी महाजन और देशी जमिन दार्ट देशी जमिनदार्ट यह अंग्रेजु का वो वर्ग था जो अंग्रेजु को प्रटेक्श आउटर्टेक्श रुच्छे सपोर्ट करता हूं। यह लोग लगान बढ़ा देते थे और सरकार के सामने प्रस्ता रख देते थे सरकार आंके बंद करके, सिगनेचर टर देते। अब उनको इस बात से कोई फाइदा नहीं था, कोई लगान बढ़ा दिया, तो उनको तो यह लगना था, चलो हमारी आय बढ़ रही है, अंग्रेजियों को, वो इस बात को भूल जाता थे, कि इस आनुपा के तना नुपसान, और वो अपने ती वर्गो काज्यान रखती है, तो उनके विर्द ही आदोना है, शुर्वात जवाहमल में, और बात में इसको बड़े इस्ताफ़ पर इसने, उसके शिष्य राम सी ही, कूका के द्वारा चलाया, अब भू पढ़ेंगे, चंपारण विद्र, ये भी प्रेशक आतो रहें था, कहां पर हुआ था ही, चंपा बिहार में, किसके नेटर तुम्हें, पक्का, तो राज्तुमार शुक लब अगेरे, वोन्पूर नाम पढ़े था है, लिखेंगे, बिहार में नील बागान मालिपू के विर्द, तीन कठिया पद्धती के विर्द, तीन कठिया पद्धती के विर्द, कि क्या होता है तीन कटिया प्रगुटी अधिनी से हिस्से पर नील की खेती करना अनिवारी था अधिनियम के अपॉडिक्षा तीन बटे 20 तीन कटिया अलब तीन बटे 20 भूमी के तीन बटे 20 भाग पर नील की खेती करना अनिवारी था अनिवारी था इस्थानी किसानों द्वारा इस्थानी किसानों द्वारा आंदोलन किया जा रहा था 1917 में गांधी जी द्वारा इस आंदोलन को नेत्रत उप्रदान किया गया नेत्रत उप्रदान किया गया पैणाम स्वरूप पैणाम स्वरूप चंपारण क्रशी अधिनियम 1919 पारिट किया गया और किसानों को तील कठिया पर्दती से मुक्ति दीगे तील कठिया पर्दती से मुक्ति दीगे के लिए अब धेरम सारे अंग्डोली जैसे बार्दो्री सत्या ग्रहन ये सब गांधी यूग में पड़ेंगे तो उसका सिर्फत्पर नाम भर इसमें मेरे कंट कि बात में इसकोड़े领 काOoh ये खौफ दिने चुर्ट कि शुक्तका धिती हों सब्सक्राइब विर सब्सक्राइब भी इसी आन्विलंग क्या इस एक खेड़ा सब्सक्राशाइब 308 कि यह गुजरात में कि फसलों के नश्ट होने के विरोध में कि फसलों के नश्ट होने के विरोध में कि अब हम एक आंदोलन की चर्चा करते हैं यहां पर कि वह हैं आगे मोपला विद्र कि इसे को पता हो कि दो चांद शक्तों बतादें नोग अंजा लग रहा है कि आस्था जो थे पाबना में और मोपला में जड़ा च्छिव ऑक का आपको ऐसा लग रहा है कि पाबना विद्रो केरल तरब कहीं वाना करते हैं आसाम केरे हैं, मुझे ऐसा जब जैसे ही मैंने बंगाल बुलन पुर्वी बंगाल तो ऐसा लगा कि आप सोड़े से लेकिन आसाम यह नहीं सोच रहे तो बिल्कुल सही हूं, क्यों कि उससमें आसाम की बंगाल वाला शेत्र में ही शामिन को बात करता हैं, मुपला विद्रोह क और मुखला वास्तब के रहते हैं तब की गड़ना है 1921, 1921, 1921, किसके नेत्रत हुमें, अली, मुदलियार, अली, मुदलियार की नेत्रत में, इसके अत्रिक गांदी जी, शौकर अली, मौलाना आज़ाद, आज़ी ने इस अंदूलन का समर्थन किया, इस अंदूलन का समर्थन किया, किसानों द्वारा, जमीदारों के खिलाप, विद्रों की अखां, बाद में यह अंदूलन इन सब हो गया, किसानों द्वारा, सरकारी दफ्तरों, सरकारी दस्तावेजों को चला देना, खजाना लूटना, जैसी भटनाव को अंजाम दिया गया, जैसी भटनाव को अंजाम दिया गया, सरकारी मजबूरत, सैनिक्षाषण की भूष्ण थी, सैनिक्षाषण की भूष्ण थी, वह अंदूलन को अंजाम दिया गया, बेव एंवी से कुचल दिया गया, कुचल दिया गया, मुपला, कपकी घटनाई 1921 काँ पर के रखने, अब देव उस समय भारत की राश्ट्री इस्तर की परिस्तिति प्या देखे, तो क्या है, भारती राश्ट्री कांग्रेस स्थापना हो चुकी है, और गांडी यूग में चड़ रहा है, प्रथम विश्वीद में समाफ्ता हो चुका है, और दो अंदूलन बड़े चड़ रहे उस समय, एक खिलाफत अंदूलन और और असायोग अंदूलन, यदि किसान लोग कोई घजड़ा कोई मांग कर रहे हैं, तो उसको ब्रिटिश सरकार काय से जोड़ के देख रहे हैं सीधा, और सायोग अंदूलन या खिलाफत अंदूलन से जोड़ कर देख रहे हैं, फिर जो कांद्रेस के रिकान शौकत अलिबंदू के ते खिलाफत अंदूलन चला रहे हैं, और गाने जी और अंदूलन से जुड़े कोई थे इन लोगों ने इनका समर्तन कर दिया, कि यह जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, और यह बात को समझ नहीं कर दो, किसान लोग यहां पर क्या चल रहा हैं, हम क्या कर रहे हैं और इन्हों ने जैसे वह मुदलियार जी को गिरफ्तार किया, यह अंदूलन कैसा हो गया? हिनसब हो गया, और हिनसब होने का है, इन्होंने सर्कारी जो पार्य रहते वहां आग लगा दी, सर्कारी दस्कावेश ते उन्हों जरा दिया, सर्कारी ख़दाना जो है वो रूटा गया, और फिर सर्कार को ऐसा लगा कि अब यह बड़ा खतरनाक इस्तिदी में मोड लेना है, तो उन्होंने सैनिक शाषनमा पर उस एरिया में लगू करदे, देखते ही गुली मार वाले इस्तिदी बढ़ते हैं, तो अपने आपने यह आंदूलन से शान लेना है, यह मोगला विद्रों 1921, अब हुँ कुछ अन्य आंदूलन पड़ेंगें, अभी हमने ठेट जो है वो किसान आंदूलन पड़ेंगेंगेंगें, अब कुछ अन्य प्रपरिटी के जैसे जलजाती आंदूलन भू सकते हैं, रामय आंदूलन भूसकता है, उनको पढ़ने कुशिस करें, दो-चार पाथ उच्छे भी करें, पहंजा दामजी पुरा, अहीं तुमार, आप थोड़ा ऐसा बता दो, इनका नमबर दे दो, इसका पंधच करें, इस नमबर पर बात कर लिया जाएकर, अब हम पढ़ेंगे अन्य जन अन्दुरण, एक अन्दुरण जिसकी बड़ी चर्चा कीती कल अपने, धामिक प्रपृति के अन्दुरण पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहला है सन्या से बितन, पढ़ पढ़ा है, सन्या सी बितन, कोई बनना चाहता है का? कोई नहीं बनना चाहता है, सन्या से बितन, ये गटना है सत्रासू सत्रासू से सत्रासू असी के बितन, संया सी बितन, बंगाल में, बंगाल में, भीशन अपाल पड़ा, और उपर से, तिर्थी यात्रा कर में ब्रद्धी कर, तिर्थी यात्रा कर में ब्रद्धी, बंगाल में भीशन अपाल जो तेर्थी यात्रा कर में ब्रद्ध। तेर्थी यात्रा कर में ब्रद्ध। हिंदू सन्यासी जिसमें अधिकांस्ता शंकराचारे के अनुयाई थी। अनुयाई थी। अनुयाई सन्यासीयों के साथ मिलकर अनुयाई सन्यासीयों वह जन्ता के साथ मिलकर अंग्रेज कोठियों पर धावा बोला वह खजाने को यूपर अनुयाई सन्यासीयों नागा सादू भी थे इसके पंकराचारे के अनुयाई हो कि साथ में नागा सादू पर उन लोगों ने भी अंदोलन किया था यह रूप पार्ट करते हैं लंबा संगर्ज चला इसके लिए वारेन हैस्टिंस ने वारेन हैस्टिंस ने लंबे सैंड अभियान के बाद इस आंदोलन को कुचलने में सपलता प्रफ्ट कि उल्ले काई में मित्ता यह कल बताए कि अनन्द मत अनन्द मत बुक का नाम में किस किया यह बंक्तिम चन्द चटोपार्ट अनन्द मत लिए विद्ले के मिलता है सन्यासी विद्र याद भी हो गया मुद्ध पंकच सन्यासी विद्रों सन्यासी विद्वारा किया गया था क्यों किया गया था की तो इनोंने फिर सियात्राकर में भ्रत्ती कर देती है कहीं Frнить कि ह करते कर्दै दर्मी यात्रा करते तो इसके उपर मंदिर में जाना है जो इसके उसके यह फर सब्सक्राइब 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 पिर लंबा संगर्श ब्रिटिक सरकार दुआ वारन एश्विंग्स के नेटर से पुछ अब दूसरा फ़कीर विद्रू फ़कीर विद्रू और यह हैं 1767 1767 फ़कीर विद्र विद्रू और यह हैं 1767 फ़कीर किसे विद्रू आँ जी बोलिया ऑनलाइन वाले बोले जो भीग मांते हैं जो मांते हैं उसे फ़कीर केते हैं जिसके पास कुछ भी ही है उसे फ़कीर केते हैं लेकिन यह फ़कीर शब्द थोड़ अचा कहा है भाशा के आधार पर देखें नियुक्त है करने दो आदार्म के था चकर हैं जो क्यों quickly ननलत थे भार्मिक फकीरों का गुड़ता और मजनुशाह के नेतरत ने चलाए जा रहा है हाँ बिल्कुल मजनुशाह के नेतरत ने घुमक्कर मुसलमान धार्मिक फकीरों का गुड़त और नेतरत को किस ने किया मजनुशाह के अंग्रेजी शाषन के विरुद्ध अगली लेंग्ड अंग्रेजी शाषन के विरुद्ध को बिद्रों करते वे जमीदारूट गौद्ध और अमीर किसानों से लिल्ट कि धन की वसूली की देन की वसूली की अब तो गलब तरीके से शुरू हो जाए तो ज्यादा दिन तक चलता है अब इतना ही यादर में 17-16 सतक था कापर बंगार में गुमकर मुसलमान धहां में फकीरों का एक गुष्थ था और जमीदारों से अभीर किसानों से यह वसूली करता और नेतर की किसने के शुरूआत में मजलू शाह के बाद में चिराग अली मजलू शाह के बाद में चिराग अली ने इस आंजोलन का नेतरत किया नेतरत किया वह भवानी पाठक भवानी पाठक भवानी पाठक देवी चौजरानी जैसे लोगों ने इस आंजोलन में सहायताना सहायताना दो इना म्याद रटना है लेके मजलू शाह और चिरागली अधारसो चैप्ता पाठक सत्रासो चैप्ता सत्रासो चैप्ता काँ पर काँ पर हुआ था पंगाउंड अब हम लेकिंगे पागल पंथी भी दो पागल पंथी पागल पंथी विद्र अधारसो तेरा पागल पंथी विद्र अधारासो तेरा से अधारासो तेरा से अधारासो तैंटी सत्रागव लंबे समय सक्क्राव पागल पंथी विद्र और यह हैं भारत के उत्तर पुर्वी भाद में पुट्तर पुर्वी भाद में जमीदारों के विरुट दिखाँ जमीदारों के विरुट कुं था नहीं का इसका भारत की पुट्तर पुर्वी भाद में जमीदारों के विरुट को बता दो कोन था इसका नेटर्ट्र करता है तीपु बेटकोज सही तीपु इस आंदोलें का नेटर्ट्र करता था और तीपु इतना मतलब इस आंदोलें के मद्धन चे आगे बढ़ता है पुट्र करते हैं तीपु इसरी अधालत अभी तल एक मूवी देख रहा था मैं पता नहीं कौन चीज़ तो एक बुंड़ा थाइब आजनी वो एक को पकड़ लेता है वो चिल लेता है बचा बचा तो बुलता है या दिन में कोई नहीं सुनता तो तो तुम्हारी आवाज को पांच बज़े के बाद कौन सुनेगा तो उदर से भारी घर कम आवा जाती है पूलते है जब सारत बंध हो जाते हैं तब देवा के अनारा प्राला करत फाहते हमें औप गारी आजाव में मूवी कहना है अधा मजस्ट्रेट वगेरे सब नियुक्त कर दिये थे फुदी नियुक्त करने लग लग ले थे कि तो में कितनी यदि जान पढ़ी है तो इतने रुपए देना पड़ेगा ऐसी जो अड़ी वाजी टाई किये करने लग लग लेकिन 1833 इस्विव में ब्रिटीज सरकार द्वारा इस विद्रोग कुचल दिया गया इस विद्रोग कुचल दिया गया एक बड़ा अंदुलें पढ़ेंगे हैं बहावी अंदुलें इसके बारे में तो पठा होगा अप्रोग के लगवगी अट्रा सो बीस में शुरू में और 1870 तक चला है लंबा अंदुलन ने यह राजनेतिक प्रकृति का अंदुलन था मुर्तव मुस्लिम सुधारवादी अंदुल मुस्लिम सुधारवादी के अंदुलन था अन्दुलाइग एटीन ट्वेंटी टू एटीन सेवेंटी लिखेंगे इसमें आन्दुलन के संस्थापक अब्दुल बहाव अब्दुल बहाव दो लोग इससे जुड़े हुए हैं ये थे अब्दुल बहाव और इसी के कानद इस अंदुलन को बहाव भी अंदुलन का गया लेकिन बाद में इसमें सयर एहमन राय बरेल भी स्थाइब एहमन राय बरेल भी द्वार इसस अंदुलन को अधिक लोगप्री बनाया गया अधिक लोगप्री बनाया वे नहीं मुक्ख उद्देश के किसके नेतरतुम्में चला गया दोनों बाते हो गब कब उद्देश और किसके नेतरतुम्मृ कहाँ चलाय गया तो अंदोलन का मुक्ख केल पेशावर के असपास पेशावर के आस्पास, पेशावर के आस्पास, इस आन्दोनन के माद्यम से, शिक्खों को पंजाब से, वर अंग्रेजों को बंगाल से, अंग्रेजों को बंगाल से, और पदस्त कर, मुस्लिम शक्ती की पुनर इस्तापना करना चाहते हैं, पुनर इस्तापना करना चाहते हैं, तो यह उसी समय के बात है, तो पंजाब में किसका अधिकार था, शिक्खों को, और उसी के समानांतर देखते हैं, तो 1775, 1774 उसके बात में, बंगाल में किसका अधिकत्य होगा है, अंग्रेजों को, और जब कि यह कैसे उसके थे, कि दिल्ली संतानत उनको याद है, मुगर बाश्या, अपिभर यादे, और अरंग्जिव यादे, उनको लगना है कि यहां के शाशक को ले, हम लोग को, और हम लोग को आप मदस्त करना है, इसके लिए अपने अनुयाईयों को, अपने अनुयाईयों को, शास्त्र धारन करने, शास्त्र धारन करने, सैनिक वेश भूशा धारन करने, वो सैनिक प्रसिक्षन की बात करते हैं, सैयद एमद राय बरेलवी की मृत्यू के बाद, पठना अन्दूरन का मुख्य केंद्र बना, मुख्य केंद्र बना, विलायत अली, विलायत अली, इनायत अली, मौल्वी कासिम, आदी महत्वपून नेता, आदी महत्वपून नेता, इस अंदूलन से जुड़े, इस अंदूलन से जुड़े, इतिहास कारों का मत है कि, इतिहास कारों का मत है कि, यहाँ आदूलन, इतिहास कारों का मत है कि, यहाँ आदूलन, आठारा सो सक्तावन की ट्रांती से, कहीं ज्यादा अधिक नियोजित वो संगठित था, संगठित था, अब यह भी बोला कि यह अंदूलन मुख्यरुप से, मुस्लिम अंदूलन था, लेकिन उन्होंने हिंदों का विरोध निक्षा, विरोध चिता किया था, सिखों का किया था, अंग्रेजों का विरोध किया था, यह मैं तो नातो जैनके एक सामटे कुश्चन बन साकता है, लगाँ को गम्रोल हुल हुआ तो धार्मिक प्लूर्जिस एक डीके अंदुले मंने पुकेयर विद्रो परा सन्यासी में विद्रो फागलपन्ती विद्रो और बहावी अनूह एक पढ़ेंगे रौमु सिंवा की रामुुTH रामोसी विद्व किसी को पता हूँ तो बात करें रामोसी विद्व रामोसी विद्व प्रिया नहीं ऐसे लोगों के बारे को अबरे भी रहते हैं आप इसे कामकाजी सक्से हैं पश्यम घाट में जिए ठीक है पश्यम घाट में कुंसा है इती प्रदेश की वाथे एपश्यम घाट में अंहाराश्ट के गडर तो महाराश्ट के जू सांवाष्ट कि बसेन इस पारश्य के credit आएगा में 1822 में किसके विरुद्ध थाई जिसने पश्रिम धान्ड बताया वही बताने की कि किसके विरुद्ध में थाई 1822 जी किसके विरुद्ध में था बिटिश सर्कान के विरुद्ध था जमिदारों के विरुद्ध था इस्थाने रादाओं के विरुद्ध था किसके विरुद्ध था अब देखे हम 1822 जी थोड़ी से एतियासिक प्रिश्ट भूब देखे हैं तो 1822 से पहले हम 1818 की रचना पर देखे हैं 1818 में क्रती आम मराठा यह दूद्ध और इसमें मराठा कुनो रूप से समाफ्ट हो दूद्ध मराठा को तब क्योंकि उसमें पेश्ट राज़ने जगर नहीं नहीं बूशे हैं आप मैंन नहीं धूद्ध न कर दिया नहीं थी लरन तो नहीं रूसकता अब यही बात हुई थी उनके साँंगे तो हो मराट्य की सेना की सिपाई थी पहले मराट्य के सेना के सिपाई थे और ये अंगरेजी प्रठाव के परंबराव के विरुद्रा अपना अंग्द्रे चला लिखेंगे से या इस विद्रों में उन सैनी को द्वारा भाग लिया गया जो पहले कभी मराटों की सेना में शामिल थे सरप्रथम इनों ने सतारा में लूप पड़ ती उसके बाद में महराष्ट के अन्य शेत्रों में भी लूप पाट करना शुरू कर दिया रामो सीव ने उमा जी जी रामो सी कहा है एक जाती जैसे वो थे ठाग थे उस तरीके से ये ये जाती थे और वर्ग के लूप पहले महराठों की सेना में लड़ते चाहिए अब बेरुजगार हो गए तो आप क्या मेरे रूट पाट करना शुरू किया पहले किसके नेत्रत में किया ये मुझे अभी लूट पाट करना शुरूब कर अब अब अंग्रेज सरकार बोलती गब क्या किया जा है किया था इनका इस्ताई समाधान होना चाहिए तो समाधान के रूप में किया है इन्होंने कि ब्रिटिश सरकार ने रामोसियों के विद्रोग को समाप्त करने के लिए भूमी दान में दी और पहाड़े पुलिस में नौक्री दी पहाड़े पुलिस में नौक्री दी पहाड़ी पुलिस में नौक्री दी अब दो तीर विद्रू छुटे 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 तन और यह लिक्वादेख्या गळकरी विद्रू गळकरी विद्रू अठारा सु चमालीस इस नाम से एक बहुत बड़े राजनेता है यहीं तो गरतरी विद्रों कहां पर कुलापुर महराश्ट में सामातवदी विद्रों था। सामंतवदी विद्रों सामातवदी विद्रों मत्तल्सामनथ जमिन्दांदे विरुद versuchen यहीन को लेकर अग्ला लिखेंगे बेलु तंपी वित्रो ये अठारा सो आठ नो अठारा सो आठ नो में त्रावान पूर केरल में पूर थीखुट् सुल्थान के बारे में पढ़ा है जो कि तहाँ अंग्रेजो का ये समर्थिता Best थे त्रावान कुर अंग्रेजों के समर्थन से शल्षन करते थे इक पढ़ानि के गाता है तु वहां की दीवान हसा वहां वहन थी वांग देवान था वह नाम था वेल कई उपस का नाम था दीवाद जब यह अंग्रेजी राते में कुण अरूड़ा तो इसके नेतरत में वेलू तहंतिके नेतरत नहीं विज़ो हुआ है को था यह त्रावन को का दिवान दिवान और अंग्रेचव रुख सोचा क्या किया रदैंज आपना हो थां दिवान की क्या दर्दत है ? अपने पास इससे को स्वर्णिक जाविह दीवान को डिवान आप दो अब दिवान की दरत ही नहीं यह समस्वत नहीं करते हैं अब इसको बोलता है कि तुम स्वर्ग रूप में जाओ और वहां दीवानी बेखो तो क्या कर दिया है इसको सारोजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया और यह आंदोरन अपने आपे समा के क्लियर उनको ग्रावन को वेलू कंपी वित्व क्या? यह वेलू टम्पी वेलू टम्पी जो दिवान था जिसके ने तरफ में विद्रो हो रहा था एक्ट्वली क्या है कि त्रावन को जो है उसके सायग संदी के मार्जन से बेटें साम्राशी में मिला जो कि अधारा सो सत्रा सो निन्यांवे में अपने पड़ा भी होगा सत्रा सो निन्यांवे में मैसूर के साथ और नहीं होता है साय संदी की जो तरह संदी जो है शत्रासो निन्यांवे में अंठानवे में शुरूआत हुए थी लाटे वेले जली के बहुता तो अंठानवे में और उसके बाद में मैसून के साथ में और उसके बाद में 53 को पर यह इसी के लगवक में और जब चाय संदी कर ली उन्होंने तो उनकों पहुत अधिक पैसों की मांग तो दीवान देज़ार वह विद्रो कर दिया और विद्रो किया उस समय तक चलता रहा अग्रेज परशान ह और विद्रो को पैसे दवाएं तो उसको मरे हुए वह इस बात पर नहीं है आप और हम सुझ रहे हैं रिकॉर्डिंग हो रही है तो सही जवाब हमारा आग्री सदerson क्लिर हो गया अब हुआ परेंगे किटू छैनम मगें ऊ किटू चैनम आप हविद्रो किटू चैनम मग मत मिद्रो था था किट्आँ चैनम मक व्य आद्हारा सो चौराट्व 2209 के भीच में करनाटर कि में करनाटक यह मैसूर वाले राज्य की बात कर रहे हैं अपने पड़ा कि 1799 में टीपू की म्रत्य हो गई थी टीपू की म्रत्यू के बाद वहां वह एक अल्पवाइस कशाशक था वाडियार वाश्टा कृष्ण त्रती उसको वहां कशाशक बना दिया और उसकी म्रत्यू के बा करनाटक के इस्थानिय शाशक की मृत्यू के बाद अब उसके सामराज को अब व्रत्यू वाद उसके उत्तरा दिखारे को उसके उत्तरा दिखारे को मानने ता नहीं दीदी कि परिणाप परूर्श को चेनम्मानी यह विदरोग किया में विदरोग किया अब यह विदरोग किया अडिया अब ये विदरोग के जो विद्रों पढ़े उसमें अपाजें और जन अंगोगना उसमें धर्मिट प्रिवृत्ती के विद्रों जो पढ़े राजनी की उत्राधिकार के लिए से संगर्ट करें अब हम दो-चार विद्रों की बात करेंगे जो जन जाती है विद्रों यह भी मैंतबूर्ण है और इ जी जान्टियां प्रिद्वारों धिर करें संथालो है जी बोलं एक संथालो ऐसे विद्रों किalay भाया संधालो विद्रों यह जंजाति विद्रो की कारण करता इंजे कुछ अलब कारता इस से लाधा इंको फर्द ही परता है कि यह जल जंगल जमी कि जल जंगल जमीन को लेकर इसका विद्रो उटा तो तो सबसे पहले हम विद्रु की बात करते हैं संथाल विद्रुरु के बीच में संथाल विद्रुरु 1556 संथाल विद्रुरु सब्सक्राइब किसके नेत्रतु में हुआ था सिद्धू कान्व कि सिद्धू कान्व के नेत्रतु नेत्रतु में क्या कि इनके मांगे प्रमुख सिद्धू कान्व के नेत्रतु में विद्रों की शुरुवात आदिवासी वारा भागलपूर से छोटा नाथ्पूर का पठा भागलपूर से राज महल के बीच भागलपूर से कारण करण करण कर और दो चांद कर दो चांद कर दो नमबर एक भूमी और धिकारीयों के द्वारा दुर्विवार भूमी और धिकारीयों के द्वारा दुर्विवार एक तरफ नहीं से दिवस्कित चरह है तो पॉइंट लेखें दूसरा पुलिस का दमन तीसरा जमीदारों वर साहुकारों की और वयद वस्कित अब इसको समझेंगे तीनों कारों सबसे पहला हम नीचे वागते जमीदारों और साहुकारों दौरा ववयर वस्कित अब जो विदीवद करते हैं उसके अतिरिक के यह कर लेते ते और कल कर वसूल करने के लिए जमीदार तो नहीं जाएगा वह अपने अधिकारियों को अपने कर्मचारियों को भेज़ते और इनके कर्मचारी जो है इनके घरों में जाते हैं और जबन दस्ती अकर उनके साथ दुर्वेपार कर रहे हैं पैसे नहीं है तो उढ़ा के लेके जा रहे हैं और वह तरीके से महिलाओ के साथ में गलत व्योपार लिए इसको बड़े अच्छे से बताया है अभी एक मूजी देख पठान नहीं उसके बाद में दंकी और पठान के बिच में इसमें बैंक करुणियों का दिखाए गया है कि वह वसूली कर निखले जाए एक किसान जो है वह वहां पर अपनी बेटी को पढ़ने के लिए बाहर बेजना चाहरा है जो है उसकी पढ़नी के लिए कई बाहर जा रही हुआ और बैंक करमी जो है वो उसे लगान वसुली के लिए। या रिण वसुली के लिए पाझ जाते है तो उस गरीब किसान को वीचार को उसकी बैटी के सामने पीर हो गाह वालों के सामने दिल्वास tenth —का रहता है वह बेटी को तो भेज देता है पढ़ने के लिए और खुद जो है वह उसी बस स्टेड़ पे पेड़ से फांसे पे लटा जाए कोई से यादा है जवाद कितना कम घ्यार रखते हैं आप लोग फिल्मकर नाम क्या है जवाद उसमें इस समझ्षा को बताए है कि जो किसान अब पहली घटना घटी कि आपने अनावश्य क्रूप से उनके पर कर लगा है फिर वसूल करने के तरीका भी आपका गलती है सम्मान जनक तरीके से भई नहीं है तो उसका कुछ निराकरन बताते ही है जो चीज दिकी उटा के लेकर चले गए आप ऐसा कि नहीं हो सकता है पुलिस के पांच जाएंगे पुलिस के पांच जाते हैं तो वानडडे मार रहा है वहां पे उसके साथ है तो यह कारण लिए अपने यह सब उसके साथ जो रहा था संधाल आदिवास्यों के साथ तो फिर मजबूरी में अब कुछ नहीं हो चाँवारे पास उमें तो संधाल विद्रों को सिद्धू और कानू द्वारा नेत्र तो प्रदान किया और उन्होंने घोष्णा की-की ठाकुर जी ने उन्हीं आदेश दिया है कि वे आजादी के लिए हक्यार उठाले आजादी के लिए हक्यार उठाले ने आप बता है ठाकुर जी तो अब पढ़ रहे होगा आप जंजाते आपको पता होना चाहिए है देव का देश भगवान उन्होंने आदेश दिया है कि अब हद हो गई है अब तुम हतियान पुढ़ा रहे हैं क्लियर होगे एकना कौन साथ क्लियर है उसका सरगार ने संथालों को सरगार ने संथालों के विद्रों को पुचलने के लिए मार्शल्ला लागू किया अब साइनिक शाचन लागू किया मार्शल्ला लागू किया विद्रोहियों को विद्रोहियों को पकड़ने के लिए इनाम की भूशना थी इनाम की भूशना थी अगस्ट 1855 में कि सिद्धू पूर वर फरवरी 1856 में कानु पूर के इत सब्सक्रादय इनाम कि सिद्धाथ हमारो हिव इत स्फित आगणơ में कानु पूर पकरगाlica